महा संग्राम में बदल चुकी लोगसभा चुनाओ 2019 की लडाई तिनो दिन दिल्चस्प होती जा रही है भाजपा की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्रे मोधी ताबर तोड रैलिया कर रहे हैं अंद्रप्रदेश के राजमुंद्री में एक सारवजनिक रैली को संबोधित करते हुए टीडीपी पर तीखा हमला बोला इसके साथ ही बीम ने ये भी कहा कि देश को आगे ले जाने के लिए मुझे आप सभी लोगों का आशिरवाद चाहिए एडीपी ने अब एक नया काम शुरू कर दिया है ये काम है साइबर क्राइम से जुड़ी हुई बाते हैं जिस सेवा मित्र एप की वो बात करते हैं वो सेवा नहीं कर रहा है और नहीं वो किसी का मित्र है सच्चा ये है ये लोगों से जुड़े डेटा की चोरी कर रहा है जो कुछ भी कर पाया हूँ वो देश वाचियों के आंदर के लोगों के और आपके आशिरवाद के कारण कर पाया हूँ और इसलिए पांच साल में देश को जितनी गती दी देश में जितना बदलाव लाया उसके सच्चे हगदार आप सब है क्योंकि आपने मुझे सेवा करने का मोका दिया वही माराष्ट के वर्धा में जनसाभा को संबोधित करते हुए पीम नरिंद्रे मोधी ने कॉंग्रेस और राष्टबादी कॉंग्रेस पार्टी के गडबंधन की तूलना कुम्भ करन से की इसके साथ ही हिंदू आतंक सिध्धान्त पर कॉंग्रेस को आले हाथ हु लिया महाराष्ट में कॉंग्रेस और एंसीपी का गडबंधन कुम्भ करन जैसा है जब वो सत्ता में होते हैं तो छे-छे महने के लिए सोते हैं छे महने में कोई एक उड़ता है और जनता का पैसा खाकर फिर सोने चला जाता है इस देज के करोरों लोगों पर हिंदू आतंक वाद का दांग लगाने का प्रयास कॉंग्रेस ने ही किया है आप मुझे बताईए जब आपने हिंदू आतंक वाद सब्द सुना आपको गहरी चोट पहुँचे थी कि नहीं पहुँचे थी हजारों साल का इतिहास हिंदू कभी आतंक वाद करें ऐसी एक भी घटना है क्या अरे अंग्रेज जैसे इतिहास कारों ने भी कभी हिंदू हिंसक हो सकता है इस बात का जिक्र तक नहीं किया है लोगसभा चुनाओ के पहले चलके मद्दान में 10 दिन का वक्त बचा हुआ है चुनाओं में जीत सुनशिक करने के लिए NDA की योड़ फे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लगातार मंच सेव दिरोधियों पर हमलावर है